अरियोम रामम रामा नुजम सीताम भरतं भरता नुजम सुग्री उगम बायु सुनुचा पुर्णमामि पुनह पुनहा देहिशो भाग्यमा रोग्यम देहिमे परमम शुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दुशो जही उपस्थिताह, समय पिसरोतारह, अस्वेगण से संयोजकाह, संडक्षकाह, परामर्षकाह, अहम यथा समय पुनह अध्य बाग के पदिय से ब्रह्म्ह कांडम पाठाइतुं, भवताम समेशाम पुरुताह समुपस्थितोस्मी। तत्र भवंताह जानन्ति यद गत दिवशे 15 कारिकाम यावत व्याख्यान अंजातं अध्य सोड़सक शंख्यात्मिका कारिकावरते यस्याह कारिकायाह व्याख्यान अंकरतब्यमस्ति। तत्र कारिकायाह स्वरूपमस्ति यद इदमाध्यम पदस्थानम सिद्धिसोपान परवणाम इयमसा मोक्षमानानाम अजहिवां राजपद्धति। कारिकायह सारांसह यमस्ति यद प्रायह यावंत्यपि दर्शनानी संति। आस्तिक दर्शनम स्यात् नास्तिक दर्शनम बाश्यात्। किन्तु दर्शनत्द्वयस्यापि भयोहो दर्शनयोहो एकस्मिन तत्वे नविरोधाह। तच्य तत्त्यमस्ति मोक्ष रूपह पुरुशार था। यथा आस्तिक दार्शनिक ही मोक्ष स्विक्रियते तथा इवा नास्तिक दार्शनिक ही अपी मोक्ष स्विक्रियते। भवत्तु मतद्वय तस्य मोक्ष स्य प्राप्तय मारगाह भिन्ना भिन्ना परंच मोक्ष रूप पुरुशार्थे नास्ती के सामपी विरोधाह। अतहा तो यदि सरवाणी सास्त्राणी सरवाणी दर्शनाणी मोक्षं प्रतिपाद यंती मोक्ष प्राप्तेहे यह मारग हास्ती तम मारगं उपदिशंती दर्शनाणी तदा अस्य व्याकरणस्य कावश्यकता। यतो ही एतावत परियंतम इदमेव आगतम जद इदम व्याकरण सास्त्रम पी मोक्ष प्रतिपाद कम दर्शनं मोक्ष प्रतिपाद कम दर्शनं। अनेन दर्शने नापी मोक्षम सुईकरोती मोक्ष स्य अवाप्ती कथम भवती तश्य मारग हाकहा केन पथा गमने तश्य परम पुरुशार्थ स्य प्राप्ती भवतीती इदम प्रतिपाद इती व्याकरण सानंच। व्याकरण मते सब्द तत्व ज्यानादेव रिते ज्यानान्य मुक्तिहिती रीत्या ज्यानादेव मुक्तिह भवती तच्य ज्यानं व्याकरण सास्त्र रीत्या व्याकरण दर्शन रीत्या सब्द ब्रम्हन अज्यानं। अता हा सब्द प्रम्हज्याना देव मोक्ष स्प्राप्तिर भवति व्याक्रन रीतिया। भवतु नास्तिक दर्षन रीतिया येद मरणमेव अपवरगहा। परंच तनमते प्रत्यक्ष प्रमाना तरित्तम अन्यत कीमापि प्रवाणम नभवति। परंच केंतु प्रमानेशु सब्द प्रमानम अपि स्विकरतब्यम एव निश्च प्रचम एव सब्द प्रमानम स्विकरतब्यम। यदि सब्द प्रमानेन इदम सिध्यत रिते ज्यानान नमुक्ति रिती, तत्र अवश्यमेवस इदम सुईकरद अभ्यमेद ज्यानाद एव मुक्ति, कसमात ज्यानात मुक्ति रिती ज्यासायां वहिया करणा इह प्रतिपादितम सब्द ब्रह्मक ज्यानात मुक्ति, परंच मुक्ति प्रतिपादिकं प्रायह सरबाणी दर्शनानी संती नियाय दर्शनम प्मोक्षम प्रतिपादयती सांख दर्शनम प्मोक्षम प्रतिपादयती योग दर्शनम प्मोक्षम प्रतिपादयती वेदांत दर्षणं अपि मोक्षं प्रतिपादयती तिरित्या यदी सरवानि दर्षणाणि तस्यमोक्षस्य प्राप्तये यह मारगहा तम्मारगम उपिदिशन्ती तदा पुनहा अस्य व्याकरनष्य कावश्यक्तावरतते ये तो ये दिम आरगस्य ग्यानम दरसन अंतरेण भवितु मरहती तदा अस्य दरसन अस्य अस्य सास्त्रस्य नका जित्तु पियोगिता मोक्छप अवापताई किन्तु तस्य व उत्तरम दातुम यें कारिका वरतते कारिकायाह याख्यानम तुन अंतरं करिश्या मेव परंच तत्र पूरवं एका कथा स्रोतव्या ये या माध्यमेनो इदं ज्यानम भविश्यती येदक व्या करनस यम आवस्यक्तास्ती कथास्ति येद स्रीमद भाग्वद महा पुराने प्रथम शकंधे एव प्रथम ध्याय दुतियाह प्रथम ध्याय से दुतियम पध्यम बरतते दुतिया श्लो कहस्ती ये ये अन्तिमम चर्णमस्ती सध्याहरद्य वरुद्य तेत्र धर्मह प्रोजितकाईतोत्र निर्मत सराना सताम इत्यस्मिन पद्ये अन्तिमे आगतम् सद्ध्य हरद्य उरुद्ध्यति तत्रा पि अयमेव प्रश्ण आगता हा यद भागवत सास्त्रम अपि मोक्षप प्रतिपादेकं सास्त्रम दर्शनानी अपि मोक्षप प्रतिपादेकानी सास्त्रानी संति तर यदि धरसनाई रेव तस्य मोक्षस्य प्रात्यर भविश्यती मोक्ष प्रात्य हिया हमारगह तस्य मारगह स्य ज्ञानम भविश्यती चेत का वशकता भागवत सास्त्र स्य। ॅयमेव प्रशनह वर्थते तत्रावि अस्य वछ प्रसनश से उत्तरण दत्तम वर्थते सद्यह रध्य वरुध्यते अत्र сравि श्य मेन शास्त्रे सास्त्र अंतर वत यद्य प्रैल्भ कुल भवरगह स्य। अस्मिन सास्त्रे पी मोक्ष प्रतिपाद कत्तमस्ति यथा दर्शनांतरे परंच उभयोर भेदाह भेदाह यमस्ति यद अन्यानि यानि सास्त्रानि संति ते यद्य पी मोक्षम प्रतिपाद यंति किन्ति मोक्षस्य यह प्रतिवंध कहा विशयेशु इंद्रियाणां प्रवर्तिही तत्र इंद्रियाणी नियंत्रितानी भवंति इंद्रियाणी कथम नियंत्रिताह या नियंत्रितानी भवंति ए तस्मिन विशय एव दर्शनानी प्रतिपादयंति अर्धात इंद्रियानाम एव नियंत्रणं कुरुवनी इंद्रियानाम नियंत्रणे एव उपायं बदंती दर्शनानी या दर्शनी काहा परंच यदि कचन चाउरह अस्ति सह चाउरकाले जनई ही ग्रहीत अवर्तते किन्तु समय हस्ति रात्रे हे जनाह इदंचिंत यंतियद प्रातह काले राजपुरुशेशु पारश्वे अहम वयम नेश्याम हा अमुम जनम अमुम चाउरम जिन्तु रात्रव तस्य ग्रहे एव भवितव्यहा तत्रक्किं करणियं। जनाह ग्रहीत्व तिष्ठंतु रात्रव अथवा तस्य वहिर गमनस्य या यावंतू पिमारगाह संति ते सर्वे मारगाह अवरुद्धाह भवंतु विति समेशाम मारगाणाम अवरोधनम कुरवंतु। उपाय द्वयक कह उपाय हस्रेष्ठः यदि तम ग्रहीत्व यदि जनाह तिष्ठंति चेत तदा कदाचित अश्रावधानीति भवितुम रहति अवहेलना याता कदाचित अश्खलनम भवितुम सकनोति यद निद्रावसात। सैथिल्यमा गमिश्यति हस्तेशु यहस्तयोह सैथिल्यमा गमिश्यति चेत तस्य सहव वही गंतुम सकनोति। किन्तु तस्य गमनस्य ए मारगाह ते मारगाह एव अवरुद्धाह भवनति चेत तदा सहग वही नगंतुम सकनोति। एवमेव वरतते यद अन्यानी यानी दर्सनानी संती ते ए मारगाह इंद्रियरूप मारगाह तान मारगाह तेसाम मारगाणाम अवरोधनं कुरवनति। किन्तु तस्य मारगस्य इह द्रिष्टा वरतते एन कारणेन तस्य मारगाणां तेशाम मारगाणां ज्यानं भवति तत कारणमत्स्ति मनहा अतह भागवत सास्त्रम् वनशह नियंत्रनाय उपायं बदति। अन्यानि दर्षनानी मनसा प्रेरितानी यानि इंद्रियानी संति तेशाम इंद्रियानां नियंत्रने उपायं कत्यंति। एवं रित्य भागवत सास्त्र सिदमेव प्राधान्यं यद तेन सास्त्रेन मनसह नियंत्रनस्य यह मारगाह तस्य मारगस्य उपदेशह करोती भागवत सास्त्रम् शह मारगह उपदिष्टह भवती भागवत सास्त्रेन। तद वदेव वरत्तते तद वदेव अत्रापी व्याकरणेपी वरत्तते इदम शत्यम यद सरवाणी दर्शनानी मोक्षा वाप्त येह मारगह तस्य मारगस्य उपदेशं कुरवंती व्याकरणम अपि तस्य मारगस्य उपदेशं करोती यदि दर्शनांतरेणो या दर्शनांतरेही उपदिष्टहयह मारगहा तेनम आरगे नईव अस्य मोक्षस्य प्राप्तेर भवुत्यम अरहति चेत व्याकरणस्य कावसिकता तदेव कथयती यद इदम व्याकरणं शमेशां मोक्षप्रतिपादकानां शमेशां दर्शनानां प्रथममस्थानमस्ति व्याकरणं यतोही शरवेशु दर्शनेशु यस विशयस उपस्थापनं वर्तते शाह विशयातु सब्दे नई उपस्थापितम उपस्थापितास्ति सच सब्दहा कस्मिन अर्थे प्रयुकताहा तस्त सब्दस्य अस्मिन प्रसंगे कह अर्थाहा अस निर्णायाहतु व्याकरणे नई उपस्थापित एक जनाह हिंदी भासाम जनाति अपराह जनाह आंगल भासाम जनाति यह जनाह हिंदी भासाम जनाति श्रह जना आंगल भासा भासिनंपरती प्रक्षती भो तद स्थानस्य मारगह कहा तद स्थानप प्राप्ते मारगह कहा श्रह आंगल भासया तद स्थान प्राप्तिमारगं उपदिशती, किन्तु यह हिंदी भासी जनह वर्तते श्रह आंगल भासाम न जानाती। अता आंगल भासा भासी यह जनह श्रह किम कथितवान इति ज्यानम हिंदी भासा भासी यह जनह तस्य न भावती। एतो ही तेन एसाम सबदानाम प्रयोग हकृतहा तद सब्द जन्य अर्था कहा तद अर्था स्य ज्यानम नास्ति तस्य हिंदी भासा भासी यह जनह तस्य जन स्य ज्यानम नास्ति। अता आंगल भासया प्रतिपादीता यह मारगा आंगल भासया उपदिष्टा यह मारगा तस्य मारग सग्यानम नभवती। एवमेव देदे यही यही मंत्रै ही यह विशया प्रतिपादीता वर्तते अथचा अन्येश अपिद अन्येश दर्शनेश अपि यह यस यस विश यस प्रतिपाद नमस्ती। इयदि सवधा सवधस्य तजन्यार्थस्य चैद ज्ञानं नभविश्यति चेत तेन सास्त्रे न किम प्रतिपादितम मंत्रे किम प्रतिपादितम स्थीति ज्ञानं नइवभवितुमा रहती। अतहा इदम व्याकरण सास्त्रम सास्त्रां तरे वेदेवा प्रतिपादी तहा मोक्षा स्यवाप्ताय प्रतिपादी तह यह मारगहा तस्य मारग ज्यानाय अयम प्रतम हा इदम प्रतम अमस्थान वरतते इदम ज्याकरण एवम रित्या भवतु दर्सना अंतरेशु मोक्षप्राप्तिवपाय समारग स्युपदेश हा परंत तश्य उपदेश स्ज्यानाम तदैव भविशेत यदा व्याकरण स्ज्यानमस्थी तदैव प्रतिपादय ति आचारियह यद इदम आध्यम पदस्थानम सिध्धी शोपान परवणाम सिद्धि सोपान परवणाम आध्यम पदस्थानम सिद्धेह सोपानम सिद्धि सोपानम तस्य परवाणी सिद्धि सोपान परवाणी तेशाम सिद्धि सोपान परवणाम अर्थात यदि कस्चण जनह प्रासादम गच्छुम इच्छती चेत, तदा प्रासाद गमनश्य इहम alan यानी शोपानानी संती तेसु सोपानेशु, क्रमेण यदि पादन्या संकृत्वा गच्छती चेत, सम्यकतया शोपानश्य प्राप्तिरभवती यदि उत्पुलुत्य उत्पुलुत्य गठ्चती अर्थात क्रमेण पाधन्यासं न करोती एकाइकं सोपानं विहाय पाधन्यासं करोती चेत अस्खलनस्य पूर्णतया संभावना पूर्णतया वरतती एव मेव तो अत्र सिध्धी पदेन सिध्धी फलम यस्य फलस्य प्राप्तय या क्रिया प्रारभ्यते तद क्रिया जन्यम यत फलम तद फलम एव अत्र सिध्धी पदवाच्य यदि प्रासाद प्राप्ति मुद्धिस्य गमनक्रिया विधियते चेत तदा गमनक्रिया या फलं तत्र प्रासाद प्राप्ति किंतु प्रासाद प्राप्ते हिया मारगहा श्रह मारगहास्ति सोपान द्वारा तेशु सोपानेशु क्रमसह एकस्मिन एकस्मिन सोपाने पाधन्या संक्रित्पईव तत्र गंतब्यं प्रासाद स्प्राप्ति करतब्या प्रासाद प्राप आसाद प्राप्ति रूपस्य फलस्य अन्नवेश रंकरतव्यम्. यदि यानि सोपाना निसंति तेशो सोपानेशु एकम एकम सोपानम परित्यज्य विहाये चेत पाधन्यासं करोति तदा सोपान प्राप्तेहे सम्भावना पियस्ती अथचा विगटनम अपिभावितोमा रह तत्रसंदेहा अत्रही मोक्षा रोहन अत्रही प्रकरते फलं बरतते मोक्षप्राप्ति ही तस्य यह मारगहा तस्य मोक्षप्राप्ति मारगत्वेन प्रसिद्धानी संति सास्त्रानी दर्शनानी तेसु तानिच संति या प्रसिद्धाह संति चतुर्दस विद्याह चतुर्दस विद्यासु अपी मोक्षप्राप्ति उपायह प्रतिपाधित हस्ति कि तुर्दस विद्यासु आध्यम, प्रतमम, मूलभूतम, पदस्थानम रथाध्nent, पदञ्यास भूमिह बरतते इदं सब्दाणुसासनम नाम व्याकरणम तो यदि प्रासाद प्राप्तिकामहा यह जनह प्रासादं प्राप्तमिक्षति यदि सह जनह प्रथम सोपानेव पादन्यासं नकरूति चेत तदा तस्य प्रासाद प्राप्तिरन भवति यदिच हठात वलात सहक्रियां करोती तदा स्खलनस्य पूर्ण संभावना भवती एवम-यव भवत चतुर्दस विद्यासु मोक्षस्य प्रतिपादनं सर्वासु विद्यासु मोक्षप्राप्तैय हमारगः वरतते तश्य मारगस्य उपदेश अहा करताह वरतते इति सत्यम नास्तियत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्य तस्य मारगस्य उपदेशा करता हवरतते। अस्थान प्राप्तेह अभिलासा करियते चेत तदा अस्खलनस्य पूर्ण संभावना वरतते। प्राशादस्य प्राप्ति करतभ्या नतु एकम एकम सोपानम परित्यज पादन्यासा करतभ्या। तदव देव चतुर्दस विद्यासु मोक्षस्य प्रतिपादनं करतम बरतते। चतुर्दस विद्यासु मोक्षप्राप्ति उपाय हयह मारगह सह मारगह उपदिष्ट हस्ति। अरथात सरवाणि दर्शनानी सोपानानी संति। मोक्ष रूपस्य प्राशा अदस्य सोपानानी संति सरवाणि दर्शनानी तेशु सोपानेशु यदि प्रथमं सोपानं विहाय, प्रथमं सोपानं परित्यज, यदि सोपानांतरे पादन्यासंकृत्वा, मोक्ष रूपस्य प्राशा अदस्य यदि प्राप्ति करियते चेत, तदा प्राप्तिर भविश्यति नवा इत्यत्र संदेहा वरतते। अतहा प्रथमन्यास भूमिही पादन्यास भूमेह यद प्रथममस्थानं तस्मिन स्थाने पादन्यासं क्रत्वाईव तेन पथागंतब्यम। सोपानस्व परित्यागहनकरत अभ्यहयति तदे वो कतेति इधं व्याकरणं इधं शव्दानुसासनं नाम व्याकरणं आद्यं प्रथमं मूलं प्रथमं मूल भूतं पदस्थानं पादन्यास भूमिhi वरतते कस्य सिध्ध सोपान परवनामिती दृष्टान्ध परंबाक्यं सिध्धि निस्चयह शिध्धि फलम अर्थात यद फलमुद्धिस याक क्रीया विधियते तस्य फलस्यैवत प्राप्तिर नभवती तावत क्रीया है समाप्तिय पिनकर्तब्या गत दीवशे मया उक्तम एद अपवरगे तरतिया इत्यसमिन सूत्रे भगवता भासकारेण उक्तम प्रिष्टंच अईभोक कहा अपवरग हा तद आउक्तम भगवता भासकारेण एद फलप प्राप्तव सत्यां क्रिया पर समाप्ति हीति अपवरग हा रूढः अरधाद यद फलप प्राप्तव सत्यां क्रिया पर समाप्ति हीति अपवरग हा रूढः अरधाद यद फलप प्राप्तव सत्यां क्रिया पर समाप्ति हीति अपवरग सब्द हा रूढः तो यदि मोक्ष रूपम फलमुद्धिस्य काचित क्रिया आरभ्यते चे तत्वज्ञानाय तदा तत्वज्ञानान अंतरम साक्रिया समाप्यते साच क्रियास्ति सास्त्राणाम अध्ययनम सास्त्राणाम अध्ययने नईव तस्य मूलभूतस्य तत्वस्य ज्ञानम भवति एन तत्वज्ञानात मोक्षप्राप्ति ही तेशु सास्त्रेशु प्रथमम सास्त्रम मूलभूतम प्रथमम सास्त्रम वर्तते व्याकरण सास्त्रम व्याकरण सास्त्राध्ययन अनंतरम एव सास्त्रांतराणाम ज्ञानम भवतित्यस्य इदमेवतात्पर्यं ज्यातव्यम यद कस्चन पी जनहां कस्चन पी कभिही यदी स्वाभी प्रायम प्रकटयती चेत स्वाभी प्रायम प्रकटी करतु मिक्षती चेत तदाज स्वाभी प्रायम प्रकटनाय उपाया कहा कहा उपाया तएक हम एक मात्र सवदह एव एवं भूतह एक हा उपाया एन उपायेन स्वाभी प्रायम प्रकटयती स्वाभी प्रायम प्रकटी करोती किन्तु तस्य सवदस्य कह अरथः यावद ज्ञानम नभविश्यती यावद ज्ञानम नभवती तावद तस्य कवे है तस्य मंत्रस्य तस्य सास्त्रस्य तस्य आचारियस्य कह अभिप्राय है ती कथम ज्यातुम सक्नुमाह एव मरीत्या तत्तत पदजन्यार्थ बोधाय अवस्यमेव व्याक्रण सास्त्र स्यध्येनं करत अभ्यम ततते वग्रे गते ईयम व्याक्रन इश्म्रतियम व्याक्रन विद्या मोक्ष मानानाम अर्थात मुमुक्षुु नाम यह जनाह मोक्ष मिक्षंति ते साम्जनानांक्रते अजिहिमा राजपध्धिति ही अजिहिमा अकुटिला सरला राजपध्धिति ही राजमारगहा राजमारगहा अस्ति सरला लगुभूता चैयम राजपध्धिति ही सुद्रिधा अविक्षिन्ना अभ्रांतो अकंटका सुगमाह अयम्मारगह वर्तति लगुवूता अद जशुद्रिधा अब्विक्षिन्न अब्भान्तो अकंट कहा अयम शुगमह राजमार गहा इयम व्याकरण विद्या यथा शाहित्य दरपणे एकह प्रशंगह वरतते एद एकस्य वरोगस्य उपसमना आय अवसधित्यम वरतते एका अउशधियस्ति तिक्त अउशधि अपराच अउशधियस्ति म्रदु अउशधिय। एह म्रदु अउशधिम विहाय तिक्त अउशधिम सेवेत्य अरथात्य नसेवनं करोति एदि म्रदु अउशधिना एव तस्य रोगस्य उपसमनं भवितुमरहति एदि म्रदु अउशधिना एव तस्य रोगस्य श्रमाप्ति भवितुमरहति यस्य रोगोपसमनाय यस्य रोगस्य उपसमनाय तिक्त अउशधिम् तिक्त अउशधिय सेवनं करोति तदा तिक्त अउशधिम् विहाय म्रदु अउशधिय सेवनं एव कर्तभ्यं एवं सति मारगद्वयं मोख्यरूपस्य फलस्य प्राप्तय मारगद्वयं एक ह सरलह मारगद्वय अपर करस्च बक्रह मारगद्वय कुटिलह मारगद्वय एवं सति कह विचार कह एवं भविश्यति यद सरल मारगं, अकुटिलं मारगं, लगुभूतं मारगं विहाय, दीर्ग भूतस्य मारगस्यो, कुटिल मारगस्य वा आसरणं कुर्यात, अयम नीतिर नास्ति यदी सरलेन मारगेन, लगुभूतेन मारगेन, यदी अभिलसितस्य स्थानस्य प्राप्तिही भवितुम सकनोति चेत, तदा कुटिल मारगस्य आसरेणं, वक्र मारगस्य आसरेणं नकर्तब्य तदेव उपदिशति वर्त्रिहरिही यद, यदी सरलेन मारगेन, तस्य प्रमपुरुशार थस्य प्राप्तिही भवितुमरहति चेत, तरि सरलेन मारगम, लगुभूतं लगुभूतंच मारगम, विहाय, कुटिल मारगानं आसरेणं नकर्तब्यम, कुटिल मारगेनं नगंतब्यम। यतोही, एक हद्रिश्टांत वर्तते, भागवशरीमद भागवत्महापुराणे, कि मुत्पतस्त कुशलायकल्पते। यह जनह सरबदा कुटिल मारगे प्रचलती, यह जनह सरबदा वक्रमारगे चलती, वक्रमारगस्य वास्त्रणं करोती, तस्य जनस्य क्रते, कल्यानाय क्यानतम उपायं कुरवन्तु, किन्तु ते उपायाहा नईव सहायं कुरवन्ती, एकस्मिन दिने तस्य स्खलनम तस्य पतनम भवत्तेव, विश्मे पति धावता इत्युक्तम भरतते अस्मिन्य ववाक्य पदिये, यह कुटिल मारगे यह दि धावनम कुरवन्ती, कश्चन जनहा, तदा तस्य पतनम अवश्यमे वभवती, अवश्यमे वभविश्यती, तत्र कश्चन पी उपायहा सहायं नकरोती, एव मेव सुखेन यस्य, सुखेन यस्य फलस प्राप्तिर भवितुमरहती चेत, दुखेन तस्य फलस प्राप्तिही नकरतब्या, इत्य उपदेशह, एव मसती, यदि परमपुरुशारतस्य मोक्षश्य प्राप्तिही, सरलेन मारगेन, लगुभूतेन व्याकरन रूप मारगेन, भवितुमरहती चेत, तदा सास्त्रांतराणां, मोक्षप्राप्तय उपायह नशुईकरतब्या, इति वर्त्रिहरिही उपदिशती, अतह अनयारित्या, इदमेवसिध्यती, इद सास्त्रांतरवत, दर्सनांतरवत, इदम व्याकरनमपिशास्त्रम, मोक्षप्रतिपादकं सास्त्रम, व्याक्रण अध्याइने नापी व्याक्रण सास्त्रेन एशाम मारगानाम उपदेशा कृतह वर्तते तद मारगानु शरनेन परम पुरुशार्थस्य प्राप्तव नकस्चन प्रतिवंध कहभवते। उक्तम अपि वर्तते एद सब्दे ब्रह्म्हनी निशनातह परम ब्रह्म अधिगक्षती अधिगक्षती प्रापनूती यद परम तत्वं परब्रह्म्ह वर्तते तस्य परम तत्वस्य परब्रह्म्हन प्राप्तिही सब्दे ब्रह्म्हनी निशनातह एदा सब्द ब्रह्म्हन सब्ध ब्रह्म्ह ज्ञाना अनंतरमेव परब्रह्म्ह प्राप्तिही सब्ध ब्रह्म्ह ज्ञानां बिना परब्रह्म्ह प्राप्तिह नभवति सब्ध ब्रह्म्ह पदेनत्र वेदस्य वगरहन अंकरतव्यम अतह वेद ज्ञाने नईव वेदार्थ ज्ञाने नईव प्रब्रम्हनाह प्राप्तिहि वेदार्थ स्यच ज्यानम व्याकरणम बिना कदापिन सम्भवति. अतहा, सबदे ब्रम्हनी निशना अतहा, प्रब्रम्ह अधिगच्यति त्यत्र कारेकारण भावस निरूपणमस्ति. परंप्रम्ह अधिगख्यती प्राप्ति ही तो परंप्रम्ह प्राप्ति उपाय यत कारणम तद कारणमस्ति सब्दभ्रम्ह कोमा कोमा को है एवम रित्या सब्द ब्रह्म ज्याने निष्ठ कारणता निरूपिता कार्यता, सब्द ब्रह्म निष्ठ जनकता निरूपिता जन्यता परब्रह्म्हनी वर्तते। पुना कथयामि सब्द ब्रह्म पदे नत्र वेदस्य वगरणं करतव्य अता वेदाह एकह एवं भूताह उपायह एनो उपायेन परब्रह्म्हन प्राप्तिर भवती। किन्तु वेधасय, वेदेशyu, वेद मंत्रेशyu, कश्य तत्तवस्य प्रतिपाद नमस्ती, कश्य मार्ग स्युपदेस अहस्ती, केन पथा गंतव्य मिती निरुदेश अहस्ती, अश्य एतद ज्ञानंतु व्याकरणं भिना कदापिन संbhavati। अतह अवश्यमेव व्याक्रनस्य ध्यनं करतब्यमे ती भर्त्य हरेहे तात्परियम अग्रिमा कारिका वरतते अत्रातीत विपरियासक के बलामनुपश्यती छंदस्य छंदसाम योनिम आत्मा छंदो मैीम तनुम। अत्रापी इदमेव प्रतिपादयती यद वर्नादी विभाग रहितायाह सुध्धायाह मध्धमादी सूक्ष्म बाचाह ज्यान कारणत्य नापी व्याक्रनस्य प्राधान्यमस्ती व्याक्रनस्य प्राधान्यमुपपादयती अनया कारिकाया अत्रातीत विपरियासः अत्र कस्मिन व्या करने हैं। संसय पदेन कस्मिन व्या करने हैं। मिथ्या ज्यानं विपर्ययह अतद रूप प्रतिष्ठितं। इति विपर्ययह विपर्यासह अतवा मिथ्या ज्यानं विपर्ययह अतद रूप प्रतिष्ठितं। अतद रूप प्रतिष्ठितं यद वस्तुनह यद रूप मस्ती तस तेन रूपेण तस ज्यानं नभवति किन्तु भिन्यरूपेण तस ज्यानं भवति चेत। विपर्ययह तत्स कार्नमस्ती मिथ्या ज्यानं मिथ्या ज्यानेन इडं भवति। यथा रज्जुह वर्तते किन्तु रज्जोह रज्जुत्वेन ज्ञानम न भवती सर्पत्वेन यदा तस्य ज्ञानम भवती चेत मिथ्या ज्ञानम वर्तते मिथ्या ज्ञानम अतद रूप प्रतिष्ठितां एन रज्जुत्व रूपेन रज्जुह प्रतिष्ठिता वर् ततते बचन सहस्त्रे नापि सर्पत्व धर्महा, सर्पत्व रूपस्य धर्मस्य अति देशह व्यवारह रज्यव नभवितुम सकनोती इदम सत्यमस्तियती रज्यव, सर्पत्व नास्ती रज्यव रज्युत्यम्य ववर्तते तथापि यद्धि वस्तु यद्श्वरूपम तद स्वरूपम व्यभिचरति चेत तद वस्तु असत्यम विकारह। और बाचारं भडं विकारम नामधेयम तिरेत्या यह खलू कस्चन विकारह सरबदासह तद असत्यम वभवति। यह कस्चन विकारह सरबदासह तद असत्यम वभवति। अतह असत्य वस्तु नहां मात्र सब्देन संकीर्तनं भवति तस सत्तान भवति। त्रैकालिकी सत्तान भवति तस वाचारं भणं विकारं नामधेयम ति। एवं सति तदेवयोग सूत्रेनक कथितं मिथ्या ज्यानं विपरियय अता दरूप प्रतिष्ठितं। किन्तु इदमपिचिंतनियम मिथ्या ज्यानस्यापि कारण द्वयम। इंद्रिय दोसात संसकार दोसात्य मिथ्या ज्यानं। मिथ्या ज्ञानस कारण द्वयं भवती इंद्रियेश यदि दोशह ज्ञाने इंद्रियेश ज्ञान कारणी भूतेश इंद्रियेश यदि दोशह भवती चेत तदा यद सवस्तु नह यद स्वरूपम तेन रूपे नत सवस्तु नह ज्ञानम न भवती अथवा संसकार दोश संसकारे सुपियदी दोशह भवती चेत तदपी यदबस्तु एन रूपेण वरतते तस्य बस्तु नह तेन रूपेण ज्ञानम नभवती सत्य ज्ञाने तेन रूपेण शहतं नश्वी करूती अधा वैशेशिक सुट्रकारेन कथितं इंदरिय दोसाथ संसकार दोसाथ चमित्या ज्यानम अधाच भ्रमहा व्रमह किमस्तीती भवंता जानंती एव यदा एदा संसयस्य निवर्तिही विपर्ययस्य निवर्तिही व्रमस्य चा निवर्तिही समाप्तिही भवति एतो ही संसय विपर्यय व्रमस्य चार्य एतेशु कार्य साधकत्वन नास्ति एतेशु कार्य वाधकत्वन बर्तति यदि कार्यमस्ति यत्र फलमस्ति अथवा एवं स्विकरूतु यद एतेशु फल साधकत्तों नास्ति फल बाधकत्तों बरतते। फलमस्ति यदि मोक्ष प्राप्ति ही फलमस्ति यदि मोक्ष तदा तस्य मोक्ष स्य प्रतिवंध काह इमे भवंती संसय विपरिय भ्रमाहाईती। किन्तु व्याकरना अध्याईनेनो संसय अस्य विपरिय अस्य भ्रमस्य चा अर्थात संसय विपरिय भ्रमात्मकानां ग्यानानाम निवरत्ति भवति अतीताहा नहीं मात्र निवरत्तिरेवन भवति अतीताह समाप्ताहा अतीत पदेना प्यत्र किंचित रहस्यम बरतते अतीतह भोती अत्र अतीतह इत्यनेन दगधवीजन न्यायह स्विकर्तव्यह यद योग सास्त्रे दगधवीजन न्यायह बरतते दगधवीजन न्याय स्विकर्तव्यह यद अस्ति एकम वीजम एन वीजेन अंकुरोत पत्तिही यश्मिन वीजे अंकुरोत पादन सामर्थ्यम वद्यते तस्य वीजस्यन न्या सहा भवतु दस वरसं यावत कश्मिश्चित स्थाने किन्तु यदा तेन वीजेन सह म्रदु सलिल संजोगा भवती तदा तेन वीजेन अंकुरोत पत्तिर जायती परण्च यह यदवीजं दगधं अस्ती तेन वीजेन सहा क्यान भवतु मृदु सलिल संजोगा कदापि तेन अंकरोत पत्तिह न भवतियत अंकरोत पाधनас से अंकरोत पाधस से यद सामर्थ्यं शाह सामर्थ्यं नश्टन जातं अता पुनाह तेन भीजेन अंकरोत पति नभवती अंकरोत पादा नभवती। एव मेव संसयस्य दग्ध भीजवत नासा संसय भीपरियय मिथ्या ज्यानानाम दग्ध भीजवत नासा भवती। केन व्याकरनाध्ययनेन अत्रातीत विपरियासा अयदाच संसय विपरियय व्रमात्मकानाम भ्रमरूपानां ज्यानानाम नाशह भवती दग्धवीजवत तदा यद वास्तविकं स्वरूपं भवती तस्य वास्ति विकस्य स्वरूपस्य ज्यानं भवती केवलाम अनुपस्यती अर्थाद संगृत क्रम अखंडाम एकाम मध्यमा दिवाचं। अनुपस्यती स्वीकरोती या तस्य ज्ञानम भवती। संगृत क्रमाम अखंडाम एकाम मध्यमा दिवाचं। ज्ञानम भवती। कदा यदा संशय विपरियय भ्रमस्य नाशह दग्धवीजवद यदा नाशह तदा। संगृत क्रमाम यत्र क्रमस्य संगा रह जाता। यत्र यस्याम वाचि क्रमस्य संगा रह जाता। ताद्रिशी क्रमसंगा रह जूता अखंडा या वाक वर्तते मध्यमा वाक तस्याह वाचह तस्याह वचसह ज्ञानम भवती। तेन साचवाक ब्रम्ह पद वाच्चीव साचवाक ब्रम्ह स्वरूपईव। यतो ही चिन्त यंतु ओम ओमिति यत पदं वर्तते तेन पदेन ब्रम्हन प्रतिपादनम भवती। तत्र बाच्यकह ओमिति पदम बाच्यह बाच्यम वर्तते ब्रह्म्ह बाच्य बाच्यकयोह अभेदाध्यवसायात ओमित्यकाप्छरं ब्रह्म्ह सत्यमस्ति ओमिति ब्रह्म्हनास्ति किंतु ओम पदेन प्रतिपाध्यम जदस्ति तद ब्रह्म्ह तद ब्रह्म्हस्ति किंतु अभेदाद्ध्यवसायात ओमित्य सक्रते ब्रह्म। अभेदाद्ध्यवसायात ओमित्याकारिका प्रणवात्मिकाया वाग सावाग ब्रह्म। पदवाच्या युक्ता प्रणवरूपेन सर्वबादा विरोधनी इति पूर्वं प्रतिपाधितंबरत्दे प्रणवरूपेन युक्ता तो तस्य वाचका प्रणवाह सूत्रमस्तियोग सूत्रम तस्य वाचका प्रणवाह इस्वरस्य वाचका प्रणवाह ब्रतते। व्याकरने प्रणवात्मिका वागस्ति यया वाचाग्यानेन मोक्षस्य प्राप्ति ही. तो केवलामन पस्यति चंदस्या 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 चंदस् चंदो मैम अर्थात अकर्त्रिकत्वेन सक्षंदाम छंद स्वरूपाम तनुम पश्यती अर्थात वास्तविकं स्वरूपं पस्यती महाद रहस्यम वर्तते honored, एशुवाक्येशु महाद रहस्यम वर्तते, अते अयम्वाक्यपदिय ह से गरंथा प्रकरन गरंथा, उतो ही अस्मिन गरंथे याह कारी कह्षंति तासु कारी कासु एकैकम ड़ी वाक्यं एकस से सिध्यान्त स्प्रतिपाद कह वर्तते तत्रपुर्वं इदंस्रोतब्यं यद छंदस्य छंदसाम पंच दसी नामकह एक ग्रंथा वरतते तस्मिन ग्रंथे तरप्ती दीप प्रकरने एक प्रशंग हस्ती यद पंच कोसा भवंती अन्यमयकोषः प्राणमयकोषः ज्यानमयकोषः इत्यादिरित्या पंचकोषः भवन्ति तैही पंचकोषः ही आक्षादितह वरतते आत्मा अतह आत्मनह वास्तविकस्वरूपम ज्यानम तावद नभवति यावद पंचकोषः ही आक्षादितह वरतते यदा पंच कोशाणां ज्ञानम भवती तदा तस्याक्षादन सनिवर्तिही तदा आत्मनह यदा वास्तिवेकं स्वरूपं तस्य वास्तविकस्य स्वरूपस्य ज्ञानम इती तात्परियं वर्तते तस्याह पंच दसी नामकस्य ग्रंथ सत्रप्ति प्रकरने प्रतिपादितायाह लिखितायाह कारिकायाह यदा पंच मयकोशैही आक्षादितह यह आत्मा तस्य आत्मनह वास्तविकस्वरूपस्य ज्ञानम तावद नभवती यावद आक्षादकान निवर्तिहन भवति अतेव पंचमयकोशानाम यदा ज्ञानम तदा आत्मनह वास्तविकस्वरूपस्य ज्ञानम। इदमेव प्रदिपाधितं बरतते गीतायामपी नस्टो मोहह इस्मर्तिर लबधा। मोहह अज्ञानम अज्ञानेन आत्मा आक्षादित हवरतते यदा तस्य अज्ञानस्य निवर्तिही आक्षादकस्य निवर्तिही तदा वास्तविकस्य स्वरूपस्य ज्ञानम। एवमेवो चंदस्य चंदसाम यूनिम आत्मा चंदो मयम तनुम। चंदो मयम इत्यत्र चंदो मय सब्दह आगतह। चंदो मय इत्यनेन सब्देनो अकर्त्रिकत्तों प्रतिपादनियमस्ति अर्थात वेदस्य आधुनिकाह कस्चन सरीरी करता नास्ति यथा इश्म्रती नाम दर्शनानांच करतारह आधुनिकाह सरीरी नहसंति तदवद वेदस्य आधुनिकाह कस्चन सरीरी करता नास्ति इत्य चंदो मय सब्देन प्रतिपादनियम् तनुम इत्यत्र सरीरम सूक्ष्म सरीरम् तनुम अर्थात तनुम सूक्ष्म सरीरम् इयोनिम अधिस्ठाता इयोनिम इयोनि पदेन प्रकर्ति हिग्राहिया अथचा अनंतरम बरतते चंदस्या चंदस्या इत्यनेन किन्तात परियम् तत्र एकम सूत्रमस्ती वसोह समूहे चा वसोह समूहे च इत्यस्मन सूत्र भगवता भास्यकारेणों अख्यर समूहे चंदसह उपशंख्या अनमिती एकम वार्तिकम पठितम् तस्यवार्तिक से व्याख्या नंकरतम् सब्तदस अक्षाराणाम समूह चंदसह सब्तदस अक्षाराणाम समूह चंदस्या चंदस सब्दात यत प्रत्ययह श्वार्थे यत प्रत्यकरतेशती चंदस्य है ती सब्दा निस्पद्यते यस्यर्था भवती सब्तदस अक्षार गोचरानाम शमुहा तो सप्तदस अक्छरानाम यह समुहा श्रह चंदस्यह पुनहा गिरुक्तम चंदसाम तो चंदसाम इत्यत्रो शुरुती नाम अनाधि गुरु अध्ययन परंपराता स्रमन गोचरानाम श्रमन गोचरानाम केसाम स्रमन गोचरानाम तो शुरुती नाम अनाधि गुरु अध्ययन परंपराता श्रमन गोचरानाम वैखरी रूपानाम सक्रमानाम वैखरी रूपानाम वचसाम सक्रमानाम योनिम अधिष्ठानत्वेन प्रकर्तित्वेन वरतते कहा अकर्त्रिकह वेदहा अकर्त्रिकह चंदहा अकर्त्रिकह चंदहा यस्य चंदसहा कस्चन आधुनिकह सरीरी करता नास्ति सहचंदह वैखरी वाग रूपा नाम या वैखरी रूपा या सक्रमा वैखरी रूपा या वाक वर्तते तश्या हो चसः अधिस्ठानत्व न प्रकर्टित्व न वेखरी वाग वर्तते चंदह वर्तते गेंतु इति चंदसाम योनिम इत्यस्य अर्था हा चंदस्य हा इत्यत्र तो चंदस्य हा मया कथि तम एद चंदस्य असब तदस अक्छाराणाम समूह हा चंदस्य हा तत्र चंदस्य हा इत्यने पदेन इदमे तागपरियम वरतते यद पंच ज्यानेंद्रियानी पंच पंच करमेंद्रियानि, पंच प्रानाह, इती पंच दस, अधचा मनाह वुद्धिस्च, इत्ति आहत्य सब्त दस, सब्त दस जातम, सूक्ष्म सरीरं, पंच करमेंद्रिया, पंच ज्यानेंद्रिया, पंच प्रानाह, मन वुद्धि इती, इती आहत्य सब्त दस संख्या जाता, एते साम सब्त दसानाम, समुह वर्तते, समुह भूतां किम्भवती सूक्ष्म सरीरं, सूक्ष्म, अयच्य सूक्ष्म सरीरं, सह एव आत्मा, सह एव आत्मा, साच आत्मा, साच आत्मा, अत्र कास्ति, तो सूक्ष्मा वाक, इती, द्रश्टांत परमिदंबाक्यम, यद यथा सांख सास्त्रे, सूक्ष्म सरीरस्यद वर्ण नमस्ति, तस्विन सूक्ष्म सरीरे, सप्त दस अवयवाः भवंति, पंच करमेंद्री, पंच ज्यानेंद्री, पंच महा प्राणाह, मन बुद्धी, अहंकार आत्यादी, अश्टा दस भवंति, अत्र सप्त दस आणाम एव गरहनंकारियम, तो सप्त दस समूहानाम सप्त दसानाम यह समूहा सह सूक्ष्महा, सूक्ष्मह वरतते, त यथा सांक सास्त्रे यह सूक्ष्म सरीरहा, यत सूक्ष्म सरीरं, तद सूक्ष्म सरीरम एव इस्थूल सरीरस्य कारणम भवती। इस्थूल सरीरम एव संसरती। एवंचा यथा छाया आस्रयम बिना नतिष्ठती तथा बुद्धी रपी आस्रयम बिना नतिष्ठती अतह बुद्धेह आस्रयह सुक्ष्म सरीरहा। स्थूल सरीरस्य प्राप्ति ही देहां तरस्य प्राप्ति ही एवं रित्या इदं बक्तव्यम यद सुक्ष्म सरीरम एव स्थूल सरीरस्य कारणं एवं सती इस्थूल सरीरम एव सुक्ष्म सरीरस्य प्रक्रति ही इस्थूल सरीरस्य सुक्ष्म सरीरम एव अधिस्ठानं एवं या वैखरी वाक वर्तते तस्याह वैखरियाह वाचह अधिश्था नमस्ती सूक्ष्मा वाक मध्यमा वाक तस्याह मध्यमा वाचह ज्नाम संसय विपर्यय भ्रमानां भ्रमरूपानां ज्नानां यदा निवरत्ति भवती तदा तस्याह मध्यमायाह मध्यमा रूपायाह वाचाह ज्ञानम भवती यस्च याच यूनि याच आत्मा वर्तते याच वाग आत्मा पद वाच्या आत्मा चित्तम आत्मा इती चित्तम इती चित्त पद वाच्या अरथाद स्थूलस्यकारणम वैखरी रूपायाह स्थूलवाचकारणम मध्यमा रूपायाह सूक्षमा वाक एव शह एव योनी तदेव चित्तम ते नग्याने नईव चित्तस्यव वास्तिविकस्य स्वरूप स्यधाज्यानम भवती तदा परमपुरुषारथस्य प्राप्तिही अथच चंदस्या इति पदेन सूक्षम सरीरस्य प्रति पादनं करतं सांखनय अष्टदसानाम शमुह भूतं भवती सूक्षम सरीरं मन बुद्धी अहंकार पंच ज्यानेंद्रिय पंच करमेंद्रियानी पंच करमेंद्रियानी पंच महा प्राणा हाई किन्त वेदान्त सास्त्रे सूक्षम सरीरे त्रयोदस अवयवाह थवा सप्तदस अवयवाह एव भवती परंच इधमेव तात्परियम यद स्थूलस्य कारणम सूक्षम एव भवती सूक्षम एव भवती इस्थूलस्य प्रकर्टिही सूक्षमा एव भवती यथा अणवह सूक्षमा हसंती इस्थूल रूपा कार्य भूता प्रकर्ति इस्थूला वर्तते, कार्य रूपा प्रतिवी इस्थूला वर्तते, इस्थूलायाह प्रतिव्याह, स्थूला भूतायाह प्रतिव्याह, कारणं सूक्ष्म परमानव एव, सूक्ष्म परमानु व्याह एव, इस्थूला प्राप्तिरिती इस्थूल रूपतायाह धारणं भवतीती प्रायह सरवस्य इदं रहस्यं सरवस्य इदं प्रतिपादनं वरतते। कस्चन सरीरी करतानास्ति तस्य ज्ञानं व्याकरणं विना कदापिन भवितुम अरहती। कि अध्याह धभवंताह सुर्तवंताह भगवत करपयया पुनहा अग्रिम सप्ताहे अहम्यथा समयन उपस्थितो भविष्यामि तावत करते भवतां समेशां करते धन्यवादाह भवंताह समयन आगख्षंति माम्च स्णुमंती ती मदक्रते प्रमोधस्य विषयाह धन्यवादाह अंते समूलम अपी निखलम अपी व्याक्ष्यानं समस्त मुनि मनुज ब्रंद ब्रंदारक बंदनीय पादार विंदस्य भगवत ह हनुमत ह चर्न कुशेशयोह विनिवेद्य प्रनमामी नमामी धन्यवादाह